देखिए, मैंने लास्ट क्लास में आपको सिस्टम पार्टिकल कराया था। ठीक है, एक बार रिवाइज करा रहा हूँ मैं आपको जल्दी से। पार्टिकल क्या होता है? जिसके पास एक डेफिनेट मास हो, लेकिन नेग्लिजिबल क्या भी है साइज़ हो, उसे पार्टिकल कहते हैं। सिस्टम क्या होता है? पार्टिकल्स का ग्रुप ठीक है, जो एक दूसरे से म्यूचुअली इंटरेक्ट करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं भैया? सिस्टम कहते हैं। इंटरनल फोर्स क्या होता है? जो सिस्टम को जोड़ के रखता है, जो पार्टिकल्स को जोड़ के रखता है, जो पार्टिकल्स को बाँध के रखता है और सिस्टम बनाता है, उसे हम क्या कहते हैं भैया? इंटरनल फोर्स एक्सटर्नल फोर्स क्या होता है? और एक बात ध्यान रखना इंटरनल फोर्स की वजह से बॉडी के अंदर किसी प्रकार का एक्सेलरेशन स्टेट चेंज नहीं होता। एक्सटर्नल फोर्स क्या होता है? तो एक्सटर्नल फोर्स जो बॉडी की शेप को चेंज कर दे या लगने के बाद बॉडी के ऊपर लगने के बाद उसको एक्सेलरेट करा दे। सेंटर ऑफ़ मास क्या होता है? सेंटर ऑफ़ मास बॉडी के अंदर वो पॉइंट होता है जहाँ पर ये मान के चले आता है कि बॉडी का पूरा का पूरा मास यहीं पर लाई कर रहा है, ठीक है? Property of centre of mass क्या होती है? तो velocity of body equals to velocity of centre of mass acceleration of body equals to में acceleration of centre of mass और मास ऑफ़ बॉडी बराबर में mass of centre of mass ठीक है? आप बॉडी के अंदर किसी प्रकार का चेंज करोगे तो सेंटर ऑफ़ मास पर डायरेक्ट उसका इंपैक्ट पड़ेगा। Centre of mass of different body देखिए कुछ रेगुलर शेप की लैमिना होती है, जिनका सेंटर ऑफ़ मास आप देख करके बता सकते हो। जैसे आपका स्क्वायर हो गया रेक्टेंगल हो गया ट्राइंगल हो गया, है ना? अब लेकिन भैया, देखिए, अगला टॉपिक है centre of mass of two system particle ठीक है भैया? तो मैंने डेरिवेशन कराई थी, मैंने यहाँ पे, ठीक है, ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है, ये m1 मास था, इसके सेंटर ऑफ़ मास का पोजीशन क्या है? R1 क्या है? ठीक है R1 और ये आपका भैया क्या है? M2 मास है, इसके सेंटर ऑफ़ मास का पोजीशन क्या है? R2 क्या है? अब देखिए दोनों अलग अलग थे तो इसके M1 का सेंटर ऑफ़ मास के पोजीशन R1 था M2 के सेंटर ऑफ़ मास का पोजीशन क्या था? R2 था। लेकिन दोनों को मिलाकर के एक सिस्टम बना दिया तो सेंटर ऑफ़ मास यहाँ पे बीच में कहीं लाई करेगा और उसकी पोजीशन वेक्टर क्या आ गया? आर आ गया। ये सी एम है पूरे सिस्टम का, ठीक है? अच्छा इस ये अब सिस्टम बन चुके हैं तो इनको होल्ड करने के लिए एक फोर्स चाहिए, जिसको हम क्या कहते हैं भैया? इंटरनल फोर्स कहते हैं। इस पे इस पे जो फोर्स लग रहा है वो F1 लग रहा है, इस पे जो फोर्स लग रहा है वो F2 लग रहा है। हमने बाहर से भी फोर्स लगा दिया एक्सटर्नल फोर्स, इस पे कैपिटल F1 इस पे कैपिटल F, ठीक है? अब देखिए M1 पे कुल फोर्स जो लग रहा है वो लग रहा है force at M1, force at M1, M1 पे जो कुल फोर्स लग रहा है वो है capital F1 plus small F1, और वो किसके बराबर होगा? मास इनटू में एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन होता है उसकी पोजीशन का डबल डिफरेंशिएशन, ठीक है भैया। और फोर्स एट M2 जो लग रहा है आपका, फोर्स एट M2 पे जो फोर्स लग रहा है वो क्या है? उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स, उसके ऊपर इंटरनल फोर्स, और उसका मास और इनटू में उसका एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का था उसकी पोजीशन का डबल डिफरेंशिएशन, ठीक है।
चलो भैया, ये पहली इक्वेशन थी, ये दूसरी इक्वेशन है, ठीक है। इन दोनों इक्वेशंस को क्या करो, ऐड कर लीजिए। दोनों का इक्वेशन को ऐड करोगे, आपको बता दूँ F1 और F2 दोनों इंटरनल फोर्स है, ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, कैंसिल आउट कर देंगे, क्योंकि दोनों की वैल्यू क्या होती है, सेम होती है। Capital F one plus capital F two की वैल्यू जो आएगी डी अपॉन में डी टी स्क्वायर, कॉमन ले लीजिए M one R one plus M two R two, ठीक है, और ये हो जाएगा total external force. Total external force की वैल्यू आपकी आ जाएगी F one plus F two की वैल्यू क्या है, टोटल एक्सटर्नल फोर्स, और ये डी अपॉन में डी टी स्क्वायर बताया था मैंने आपको, ठीक है। M one R one plus M two R two, ये हो गया। अच्छा, मैं टोटल एक्सटर्नल फोर्स को एक लिख सकता हूँ कि mass of total mass of system into में टोटल एक्सेलरेशन ऑफ सिस्टम, ठीक है। तो इसी को हमने लिख दिया डी अपॉन में डी टी स्क्वायर और M one R one plus M two R two. System का कुल मास कितना है भैया, M one plus M two, M one plus M two. और सिस्टम का कुल एक्सेलरेशन है, उस सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास का पोजीशन है उसको डबल डिफरेंशिएट कर दो, डी आर अपॉन में डी टी स्क्वायर। ये पूरी की पूरी टर्म क्या होगी, इधर से कैंसिल हो गई, हमने इक्वेट कर लिया और आर की वैल्यू को यहाँ से निकाल लिया। आर की वैल्यू क्या आई, M one R one plus M two R two upon में M one plus M two, ठीक है। आपको velocity of centre of mass निकालनी है तो क्या होगा, इसी को डिफरेंशिएट कर दीजिए, तो ये हो जाएगा आपका एम वन आर वन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, we one, we one है velocity of centre velocity of M one. इसमें अगर इसको डिफरेंशिएट करोगे तो एम टू बाहर आएगा, इसकी वेलोसिटी और आर का डिफरेंशिएट करोगे तो क्या होगा, we to आएगा, ये वेलोसिटी ऑफ सेकंड मास है, ठीक है भैया। ये नीचे M one plus M two, mass लोगों का डिफरेंशिएशन नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि भैया वो कांस्टेंट टर्म है। फिर आता है एक्सेलरेशन ऑफ सेंटर, ये सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी, आप सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन निकालने हैं तो आप सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी को क्या करो भैया, डिफरेंशिएट कर दो। डिफरेंशिएट कर दो तो क्या हुआ, मास बाहर आएगा, इसकी वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन क्या हुआ, एक्सेलरेशन के बराबर आएगा, मास बाहर आएगा, इसकी वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन क्या होगा, एक्सेलरेशन के बराबर आएगा, नीचे क्या होगा, M one plus M two के बराबर आएगा, ठीक है भैया। वन डायमेंशन बॉडी के लिए उसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स के पास या तो एक्स होगा या वाई होगा या जेड होगा, ठीक है, वन डायमेंशन बॉडी के लिए वन डी बॉडी, ठीक है। टू डी बॉडी होगी तो उसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट एक्स, एक्स भी होगा वाई भी होगा, मतलब कोई सी भी दो चीज हो सकती है, जरूरी नहीं कि एक्स और वाई हो, ठीक है। और थ्री डायमेंशन बॉडी होगी तो उसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे सेंटर ऑफ मास के, उसके पास तीनों चीज होगी, एक्स वाई और जेड, ठीक है। ये आपको निकालना कैसे, तो आपको मैंने बताया था कल कि एक्सीएम आसानी से निकाला जा सकता है, M one X one plus dot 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 M N X N upon में टोटल मास, नीचे क्या आएगा वाईसीएम कैसे निकाला जाएगा, तो वाईसीएम निकालने के लिए कुछ नहीं करना, M one M one Y one dot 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 M N Y N upon में टोटल मास, ठीक है भैया। ऐसे ही आपको वाई जेड सी एम में निकालना है, ठीक है भैया। अच्छा, velocity of centre of mass भी आप इसी के टर्म में निकाल सकते हो, थ्री डी टू डी हो सकती है। अगर बॉडी वन डायमेंशन है तो velocity of centre of mass के कोऑर्डिनेट्स भी क्या आएँगे, एक ही आएँगे, ठीक है। तो इस तरीके से करना है आपको, ठीक है। क्वेश्चंस देख लीजिए, क्वेश्चन ज्यादा कुछ खास आते नहीं है, जो मैंने पहले करा रखे हैं वो उसके, उसके बाहर वो तो एक्स्ट्रा ही हो गया, ठीक है। उसके बाहर किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक है। ये हो गया ऐसे, ये मैंने कल कराया था आपको, मैंने कहा था ये कैसी बॉडी है, टू डायमेंशन बॉडी है, तो इसके पास एक्ससीएम भी होगा और वाईसीएम भी होगा, ठीक है। और ये ध्यान रखना, ट्राइंगल जरूरी नहीं कि आपको इस तरीके के डायग्राम में दिया हो, ट्राइंगल का ऐसे दे देगा, वर्टिसेस दे रखा होगा, ठीक है। और आपको अपने आप से इसके एक वर्टिसेस को कहाँ रखना है, ओरिजिन पे, दूसरा वर्टिक्स के कोऑर्डिनेट अपने आप मिल जाएँगे आपको, तीसरे वर्टिक्स के कोऑर्डिनेट भी क्या होंगे, अपने आप ही मिल जाएँगे। उस केस में आपको एक्ससीएम निकालना और वाईसीएम निकालना है, इसको एम वन ले लेना, इसको एम टू ले लेना और इसको एम थ्री ले लेना, ठीक है। तो एक्ससीएम क्या होगा, M one X one M two X two M three X three upon में टोटल मास, टोटल मास, ठीक है भैया। एम वन क्या होगा, ये एक्स वन क्या होगा जीरो, एम टू क्या होगा ये, एक्स टू क्या होगा zero point five, M three क्या होगा ये, एक्स थ्री क्या होगा मेरा, ठीक है। ऐसे वाई सी एम निकालोगे, जब आप निकाल लोगे तो लिख देना hence the position of centre of mass, XCM की वैल्यू और वाईसीएम की वैल्यू, समझ गए। इस तरीके से करना। एक एल शेप्ड लैमिना का भी क्वेश्चन कराया था मैंने, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पी वाई क्यू में आ रखा है, तीन किलो का मास है, इसके एक पार्ट का मास क्या होगा एक केजी, इसके एक पार्ट का मास क्या होगा एक केजी, एक पार्ट का मास क्या होगा एक केजी। इन सब का सेंटर क्या होगा यहाँ पर होगा, सबको अलग अलग स्क्वायर शेप में ले लिया, ठीक है। अच्छा, ये यहाँ से यहाँ तक का दो मीटर है, ये यहाँ से यहाँ तक का दो मीटर है, ये क्या है एक मीटर है, ये क्या है एक मीटर है, ठीक है। तो आपको इन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स आसानी से मिल सकते हैं, ठीक है। ये x की वैल्यू होगी, ये y की वैल्यू निकाल लेना। इस पॉइंट के लिए x की वैल्यू, y की वैल्यू, यहाँ पे ये x की वैल्यू, ये क्या होगी y की वैल्यू, तो आप निकाल सकते हो यहाँ पर। और ये क्या होगा, इसको मान लेना m1 और ये मान लेना m2 और ये मान लेना m3, ठीक है भैया। तो m1 ये होगा, x1 यहाँ का कोऑर्डिनेट होगा जो x का, m2 ये होगा पूरा मास, ठीक है, और x2 क्या होगा उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे, m3 क्या होगा ये वाला मास होगा, x3 उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे। तो आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है भैया, कोई ज्यादा उसमें गणित नहीं लगानी आपको, ठीक है। Centre of mass of binary system, binary system जहाँ पर होते हैं तो सेंटर ऑफ मास ना तो M1 के अंदर लाई करता ना M2 के अंदर लाई करता, उनके बीच में किसी जगह पर लाई करता। और वो अगर मान लीजिए यहाँ पर मैंने बताया दोनों मास बराबर है तो सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा, मिड पे। दो एक मास ज्यादा है, M1 मास ज्यादा है, M2 मास कम है, तो सेंटर ऑफ मास टुवर्ड्स कहाँ लाई करेगा, बड़े वाले मास की तरफ। और M2 अगर ज्यादा है, M1 ज्यादा है, तो सेंटर ऑफ मास कहाँ लाई करेगा, ठीक है। अगर भैया डायएटॉमिक गैस है और डायएटॉमिक में सिमेट्रिक गैस है, सिमेट्रिक गैस मतलब एस टू ओ टू ऐसा है ना, तो centre of mass exactly mid में लाई करता है। और अगर मान लीजिए सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया तो कार्बन मोनोऑक्साइड में सिमेट्रिक गैस नहीं है तो वो हाइयर मास की तरफ़ लाई करेगा, ठीक है भैया। ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है, ब्लास्टिंग ऑफ़ क्रैकर, क्रैकर का ब्लास्ट होना जो होता है वो इंटरनल फोर्स क्रिएट करता है और internal force can not change the position of centre of mass. अगर सेंटर ऑफ़ मास पहले इस वाले पाथ पे चल रहा था तो अब हटने के बाद भी क्या होगा, इसी पाथ पे चलता रहेगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Law of conservation of momentum के भी क्वेश्चन आते हैं इसके ऊपर, ठीक है भैया। Equation of rotation motion, equation of rotation motion, V U क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे ओमेगा इनिशियल लूँगा, ओमेगा होता क्या है, टू पाई टी इनिशियल और इसको लिख सकते हो टू पाई एफ़ इनिशियल, ठीक है, क्योंकि वन बाय टी होता है। फाइनल वेलोसिटी यहाँ पे आप ओमेगा फाइनल लोगे, ठीक है, ये क्या होता है, टू पाई टी फाइनल और टू पाई एफ़ फाइनल, ठीक है। एक्सेलरेशन के यहाँ पे अल्फ़ा लोगे, alpha is the double differentiation of theta, ठीक है, टाइम के रिस्पेक्ट में दोनों बार डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है भैया। टाइम तो हर जगह पर सेम ही रहता है, चाहे कैसी भी मोशन हो रही है, रोटेशन मोशन वगैरह कुछ भी हो, ठीक है, टाइम आपका यहाँ पे सेम रहेगा। कोई क्वेश्चन बहुत आसान आते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी होगी वो अगर आपको आरपीएम में दे रखी होगी, किसमें दे रखी होगी, तो उसको आप साठ से डिवाइड करो तो किसमें आ जाएगी, आरपीएस में जाएगी, किसमें जाएगी, आरपीएस में, ठीक है। स्टार्टिंग में रोटेशन आपको दे रखी होगी इतनी, तो वो इनिशियल फ्रीक्वेंसी, इनिशियल फ्रीक्वेंसी है, तो वहाँ से आपका ओमेगा इनिशियल आएगा टू पाई। कहाँ है जाहिल, कहाँ है, कहाँ पे है, क्या कर रहा है घर पे, पेपर हो गया क्या तेरा? अच्छा कल मैं, चल ठीक है फिर, कोई नहीं कोई नहीं, पढ़ ले, ठीक है, चल चल ही रही है अब तो आज, चल ठीक है कोई नहीं, ठीक ठीक है, टू पाई एफ, ठीक है भैया, ऐसे ही आप निकाल सकते हो और क्वेश्चन जो करा रखे हैं उसके बियॉन्ड कुछ भी नहीं आएगा, ध्यान रखना, ठीक है भैया। आगे बढ़ते हैं भैया, और डेरिवेशन ही आने की इसमें जो क्वेश्चन करा रखे हैं वही आएगा, ठीक है भैया। बात करते हैं टॉर्क की। टॉर्क क्या होता है, turning effect of force, turning effect of force. यह एक्चुअल में फोर्स होता है, लेकिन बस क्या करता है, जैसे फोर्स का इफ़ेक्ट क्या होता है, मोमेंटम होता है, क्या होता है, ठीक है, लेकिन मोमेंटम जो होता है वो लीनियर मोशन में होता है, ठीक है। अगर फोर्स आप लगाओगे किसी ऐसे आर्म पर जो रोटेट कर सकता है तो फोर्स के उस वाले इफ़ेक्ट को मोमेंटम नहीं बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, टॉर्क बोलेंगे, क्या बोलेंगे। और टर्निंग इफ़ेक्ट जो होता है यानी टॉर्क जो होता है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका जो आर्म है उसका साइज़ कितना बड़ा है। जितने आर्म की लेंथ अगर बड़ी होगी तो उसको टर्न कराना क्या होगा, उतना ही आसान होगा, छोटी होगी तो टर्न कराना क्या होगा, मुश्किल होगा, ठीक है भैया।
एक रिंच छोटी होती है आर्म की, उसकी आर्म छोटी होती है, ठीक है? तो उसको टर्न कराना मुश्किल होता है, रिंच की आर्म को बड़ी कर दो तो टर्न कराना क्या होता है? आसान हो जाता है, ठीक है? दूसरा, आपको पता भी है टॉर्क जो होता है, यानी टर्निंग इफ़ेक्ट जो होता है, वो एफ़ साइन थीटा पे डिपेंड करता है। अब ये बोलेंगे एफ़ साइन थीटा क्यों? तो भैया ये है आर्म, ये है, यहाँ से रोटेशन होगी, इसे कील गाड़ दिया आपने यहाँ पर, इस वाले एंड ये एक डंडी ली बड़ी सी और यहाँ पे गाड़ दी कील, जहाँ पे कील गाड़ी है उसको कहते हैं एक्सिस ऑफ़ रोटेशन। क्या कहते हैं उसे? यहाँ से यहाँ तक की दूरी को आर्म लेंथ कहते हैं, और ये है आपका फोर्स। क्या है ये? फोर्स है। आर्म और फोर्स के बीच में एंगल क्या बन रहा है? थीटा। तो ये क्या होगा? एफ़ कॉस थीटा, और ये क्या होगा? एफ़ साइन थीटा। अब बताओ कि इसको, ये जो आर्म है, इसको ऐसा रोटेट कौन करा सकता है, ये वाला या ये वाला? तो एफ़ साइन थीटा। इसलिए एफ साइन थीटा का क्या होता है? Directly torque is equals to K times of R F sine theta. ठीक है बेटा? तो यहाँ पर के की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी? वन हो जाएगी। तो टॉर्क का जो फॉर्मूला आ रहा है आर एफ साइन थीटा, ये ध्यान रखना, ठीक है भैया। इसी पे क्वेश्चन आता है कि अगर मान लीजिए आपने ये दरवाजा है, मान लीजिए ऊपर से आप टॉप व्यू देख रहे हो, आप टॉप व्यू देख रहे हो, क्या टॉप व्यू है? टॉप व्यू, ठीक है, आप टॉप व्यू देख रहे हो ऊपर से, ठीक है। तो जब आप टॉप व्यू देख रहे हो तो दरवाजे का पल्ला है, और पल्ला ये और ये जहाँ पे एक्सिस ऑफ़ रोटेशन है वहाँ से दरवाजा नहीं चल सकता, ठीक है, जहाँ कब्जे लगे होते हैं, हिंज कहते हैं मेरे ख्याल से कब्जे को, ना, हाँ, तो हिंज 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 कहते हैं, ठीक है, तो हिंज लगे होते हैं, हाँ। अब हमारी लैंग्वेज में तो कब्जा कहते हैं, माउंट वाली लैंग्वेज में हिंज कहते हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये ये कब्जा है, कब्जे के अराउंड तो आप रोटेट नहीं करा सकते दरवाजे को, और जो हैंडल लगाते हो वो हमेशा एंड पॉइंट पे लगाते हो। रीजन बड़ा सिंपल सा है, एंड पॉइंट पे लगेगा तो आर्म की लेंथ क्या होगी, दरवाजे की लेंथ क्या होगी, एक्सिस ऑफ़ रोटेशन से क्या होगी, बढ़ेगी। एक्सिस ऑफ़ रोटेशन से अगर हैंडल आप यहाँ पे लगाओगे तो दूरी बढ़ जाएगी, और दूरी बढ़ेगी तो टर्निंग इफ़ेक्ट क्या होगा, दूरी आर बढ़ेगा। देखो कब्जा जितनी दूर लगाओगे तो एक्सिस ऑफ़ रोटेशन से उतनी ज्यादा दूरी बढ़ जाएगी, तो टर्निंग इफ़ेक्ट क्या होगा, उतना ज्यादा आएगा। कब्जे को अगर सॉरी हैंडल को अगर कब्जे के पास में लगा दो तो गारंटी आप खोल नहीं सकते, क्योंकि भैया क्या होगा, ये दूरी कम होगी, टर्निंग इफ़ेक्ट क्या होगा, कम हो जाएगा, आपको ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। चलो अब ये ध्यान, चलो आगे बढ़े। तो ये तो यहाँ तक तो मैंने कल करा ही दिया था, ठीक है। टॉर्क की वैल्यू मैक्सिमम मिनिमम कब होती है? अच्छा, टॉर्क एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, क्या होती है? वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, टॉर्क वेक्टर क्वांटिटी होती है, direction can be given by right hand thumb rule. या नॉर्मली छोड़ो, अगर टॉर्क क्लॉकवाइज है तो नेगेटिव, टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज है तो पॉजिटिव, ठीक है भैया। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका ये एक्सिस ऑफ़ रोटेशन, यहाँ पे कील गार्ड रखी है आपने और फोर्स ऐसे लगाया, तो कैसे घूमेगा, क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज टॉर्क क्या होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। और अगर आप देखोगे तो ये एक्सिस ऑफ़ रोटेशन है, ठीक है, और अगर आप फोर्स ऊपर की तरफ़ लगाओ तो ऐसे टर्न करेगा, तो ये कैसे घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। फिजिक्स में एंटी क्लॉकवाइज चीजें क्या होती है, पॉजिटिव होती है, क्लॉकवाइज चीजें क्या होती है, नेगेटिव होती है, ठीक है।
ठीक है। General formula of torque torque का जनरल फॉर्मूला ठीक है भैया। तो ठीक है, ये भी आपका एक्सिस ऑफ़ रोटेशन ठीक है, और ये है आपका जहाँ पे आप फोर्स लगा रहे हो, ठीक है एक्शन अच्छा आप जब यहाँ पे एक्शन लगाते हो तो आपको पता है इस वाले एंड पर फिक्स है तो यहाँ पे क्या आता है रिएक्शन क्या आता है? फिक्स एंड से आता है रिएक्शन फिक्स एंड से रिएक्शन आता है, ठीक है भैया तो दोनों फोर्स क्या इक्वल है, ठीक है। तो भैया टॉर्क का जो फॉर्मूला होता है एक्चुअल में, वो होता है आइदर फोर्स क्योंकि ये जितना एक्शन लगाते हैं उतना ही क्या होता है? रिएक्शन आता है, इसलिए आइदर फोर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। इनटू में परपेंडिकुलर सेपरेशन इन दोनों फोर्सेस के बीच में सेपरेशन क्या है? आर है। तो भैया टॉर्क का फॉर्मूला आता है, ये ये जनरल फॉर्मूला है मतलब टॉर्क का जनरल फॉर्मूला क्या है? आइदर फोर्स मतलब क्योंकि आपको पता है जैसे आप एक फोर्स लगा रहे हो तो उसके जस्ट अपोजिट क्या होगा? दूसरा फोर्स आ जाएगा जिसे एंड से फिक्स है, ठीक है। तो दो फोर्स हो गए ना, इसलिए आइदर आइदर फोर्स इसलिए ही बोलते हैं क्योंकि यहाँ पर दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होता है? सेम रहता है, ठीक है। और दोनों के बीच में दूरी क्या है? आर है, ठीक है। तो टॉर्क का फॉर्मूला हो जाएगा आइदर फोर्स इनटू में उनके बीच में दूरी, उनके बीच की दूरी, ठीक है भैया। चलो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं भैया पोलर फॉर्म ऑफ़, ठीक है भैया, पोलर फॉर्म, ठीक है। खैर ये पोलर फॉर्म नीचे करा रखी है मैंने। Vector form of torque, torque की वेक्टर फॉर्म होती है R cross F, R cross F ही होती है। कहीं एफ़ क्रॉस आर लिखोगे, एफ़ क्रॉस आर लिखोगे तो क्या क्या आ जाएगा? क्योंकि आपको पता है ए क्रॉस बी बराबर में के बराबर नहीं होता, A cross B minus B cross A के बराबर होता है, ठीक है। चलो different form of torque, torque की अलग अलग फॉर्म होती है, ठीक है। तो उसमें से पहला भी है पोलर फॉर्म। पोलर फॉर्म निकालने का यही तरीका सबसे ज़्यादा बढ़िया बेस्ट है, ठीक है भैया। हमने क्या किया, ये हमारा क्या है, एक्सिस ऑफ़ रोटेशन, मतलब जहाँ से फिक्स है, है ना, और ये आर्म है जिसको हम घुमाना चाह रहे हैं, ठीक है। हमने लगा दिया ऐसा फोर्स, आर्म एस इस डायरेक्शन में, आर इस डायरेक्शन में, फोर्स आपका इस डायरेक्शन में। तो आर्म और फोर्स के बीच में एंगल कितना लग रहा है, थीटा। तो ये क्या होगा, फोर्स एफ़ है, तो ये क्या होगा, एफ़ कॉस थीटा, और ये क्या होगा, एफ़ साइन थीटा। आपको पता है ये वाला फोर्स इसको रोटेट करा रहा है, ये वाला फोर्स इसको रोटेट करा रहा है, तो इसके जस्ट जहाँ पर आपने एंड फिक्स कर रखा ना, वहाँ से इतने जितना फोर्स ये है उसका जस्ट अपोजिट क्या आएगा, रिएक्शन क्या आ जाएगा। तो हमें पता भी है टॉर्क, और एंगल क्या है, ये थीटा क्या है, एंगल इन बिटवीन आर्म और फोर्स, आर्म और फोर्स के बीच का एंगल है, ठीक है भैया। तो हमें पता है टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है, आइदर फोर्स इनटू में परपेंडिकुलर सेपरेशन, तो आइदर फोर्स कौन होगा, आर एफ साइन थीटा, और उनके बीच में दूरी क्या है, आर, तो आप फॉर्मूला आ गया आर एफ साइन थीटा, ठीक है। चलो ठीक है, कार्टेशियन फॉर्म, कार्टेशियन फॉर्म कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो अच्छा सा टॉपिक है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने का आपको दोबारा से प्रैक्टिस करने का मौका मिल रहा है। अपने को पता भी है, कार्टेशियन फॉर्म की बात कर रहा हूं मैं, स्पेस में मैंने क्या लगाया, ये स्पेस है, स्पेस में आपको पता है एक्स वाई जेड तीन होते हैं, एक्स वाई और जेड, और मैं जिस आर्म पर आर्म पर फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है, उसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, X comma Y comma Z, है ना।
उसका कोऑर्डिनेट पोजीशन का कोऑर्डिनेट्स ये है, ठीक है? तो आर क्या होगा यहाँ पर? आर की वैल्यू बताना क्या होगा? X I cap Y J cap Z K आप भी फोर्स क्या लगाओगे? थ्री डी में लगाओगे? तो एफ़ वेक्टर इक्वल्स में क्या होगा? एफ़ एक्स आई क्या मतलब ये जो आर्म है ना वो थ्री डी में रोटेट कर रहा है। थ्री डी में रोटेट कर रहा है तो इसका मतलब थ्री डी में रोटेट करने के लिए तीनों एक्सिस पे क्या लगाना पड़ेगा? फोर्स लगाना पड़ेगा। थ्री डी फोर्स लगाना पड़ेगा। थ्री डी फोर्स में जो एक्स का कंपोनेंट है वो क्या है? एफ़ एक्स है। जो वाई का कंपोनेंट क्या है? एफ़ वाई है। और जो जेड का कंपोनेंट है क्या है? एफ़ जेड है। ठीक है भैया। तो अब देखिए भैया, ये कर दिया। अब टॉर्क जो आएगा, टॉर्क हमें पता है, ये सबको पता है, टॉर्क क्या होता है? आर क्रॉस एफ़ होता है। क्या होता है? आर क्रॉस एफ़. तो आर क्रॉस एफ़ में आर क्या हुआ? पहले आएगा। ध्यान दीजिए, आई जे के लिख दिया। आर के कोऑर्डिनेट्स क्या है? X Y Z, X Y Z लिख दिए। उसके बाद फोर्स है, आगे पीछे मत लिखना, ऐसे लिखना इसमें। फोर्स है तो फोर्स के कोऑर्डिनेट्स क्या है? F X F Y F Z, F X F Y F Z. उसके बाद हमने क्या किया? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, आपको पता है इसको हाइड कर दो, जे क्रॉस के करो। जे क्रॉस के क्या होता है? प्लस आई। क्या होता है? प्लस आई लगा दिया। उसके बाद क्रॉस करो तो वाई इंटू में एफ़ जेड, वाई इंटू में एफ़ जेड, और क्या होगा? जेड जेड एफ़ बीच में क्या आएगा? माइनस। अच्छा, उसके बाद फिर आप क्या करो, इसको खत्म कर दो, आई क्रॉस के करो। आई क्रॉस के क्या होता है? माइनस जे। क्या होता है? ठीक है, आई क्रॉस जे। या किसी को भूल जाए तो ये ध्यान रखना कि ये आई होता है, ये जे होता है और ये क्या होता है? के होता है। अगर आई क्रॉस जे करोगे तो आपका थंब जो आएगा ऊपर की तरफ़ आएगा, रिज़ल्ट क्या आएगा? प्लस के। लेकिन अगर जे क्रॉस आई करोगे तो थंब कहाँ जाएगा? नीचे आएगा, रिज़ल्ट आएगा माइनस के। ठीक है, ये मैंने बता रखा है, ठीक है, स्टार्टिंग में भी। ठीक है, तो आपने इसको हाइड कर दिया। के क्रॉस एक्स क्रॉस क्या होगा? F Z, X cross F Z, और जेड माइनस बीच में आएगा। ठीक है, जेड क्रॉस ये हो गया मल्टीप्लिकेशन। उसके बाद इसको हाइड कर दोगे तो आई और जे का क्रॉस करोगे, किसका करोगे? इसको छुपा करके आई और जे का, आई जे का क्रॉस क्या होता है? के होता है। X F Y, X F Y, Y F Z, वो वाई एफ़ एक्स। ठीक है भैया, इस तरह सॉल्व करना। उसके बाद ये वाला माइनस जो है वो कॉमन लेना। अगर माइनस कॉमन लोगे तो ये क्या होगा? माइनस में जाएगा, ये क्या होगा? प्लस में जाएगा। इसको पीछे लिख देना, इसको आगे लिख देना, और यहाँ पे क्या होगा? प्लस आएगा आपका, इस तरीके से आएगा। आपको पता है टॉर्क की वैल्यू मैंने ऑलरेडी लिख रखी है। टॉर्क क्या होता है? टाउ एक्स, टाउ वाई और टाउ जेड, क्योंकि आपको पता है आप थ्री डी में फोर्स लगा रहे हो। ठीक है, तो जो टॉर्क रहेगा वो भी क्या होगा? थ्री डी में ही आएगा इस तरीके से। तो आपको पता है टाउ एक्स की वैल्यू क्या होगी? ये। टाउ वाई की वैल्यू क्या होगी? ये। और टाउ जेड की वैल्यू क्या होगी? ये। खैर ये आता कम है तो ना ही करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, अब आता भी है एंगुलर मोमेंटम। क्या आता है? एंगुलर मोमेंटम। देखिए भैया, आपको पता है कि जब आप किसी पे फोर्स लगाते हो तो उसके अंदर मोमेंटम आता है। ये लीनियर मोशन में ऐसा फोर्स लगा दोगे तो उसके अंदर क्या आएगा? मोमेंटम आएगा। ठीक है, रोटेशन मोशन में भी ऐसे ही होता है कि आप किसी फिक्स एंड पे एक एक चीज है जो एक जिसका एक एंड क्या है? फिक्स है, उसके दूसरे एंड पर अगर आप फोर्स लगाते हो तो वहाँ इसके अंदर भी क्या आता है? मोमेंटम आता है। लेकिन इस मोमेंटम को हम क्या बोलते हैं? एंगुलर मोमेंटम या मोमेंट ऑफ़ फोर्स। क्या सॉरी Moment of momentum angular momentum ज़्यादा बोलते हैं आपको, ठीक है? तो इस आर्म पर जब ये फोर्स लगता है तो ये टर्न कर जाता है। टर्न करते वक्त इसकी स्पीड या तो बढ़ती है, घटती है, जो भी है, ठीक है? तो इसको, इस मोमेंटम को हम क्या कहते हैं भैया? एंगुलर मोमेंटम कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? एंगुलर मोमेंटम तो लिखा हुआ है the turning effect of momentum is known as angular momentum ठीक है भैया? एंगुलर मोमेंटम कहलाता है। आप देखिए भैया एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला अब देखिए भैया, ये एंड फिक्स है। आपने इस तरीके से मोमेंटम लगाया इसके ऊपर तो मोमेंटम के दो कोऑर्डिनेट्स होंगे, और सॉरी दो कंपोनेंट्स होंगे क्या होगा? पी कॉस थीटा और एक होगा? पी साइन थीटा अच्छा इसको टर्न कौन करा रहा है? ये वाला कंपोनेंट या ये वाला कंपोनेंट तो पी साइन थीटा अच्छा मोमेंटम उस आर्म के अंदर ज़्यादा आता है जिसकी लेंथ क्या होती है? ज़्यादा होती है। तो एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो आर्म लेंथ के क्या होता है? डायरेक्टली होता है। मतलब आप इस आर्म लेंथ से जितनी दूरी पर फोर्स लगाओगे, यहाँ पर मोमेंटम दोगे, यहाँ पे मोमेंटम दोगे, यहाँ पे दोगे तो सबसे ज़्यादा मोमेंटम क्या होगा? सबसे ज़्यादा दूरी पर आएगा। ठीक है? चलो भैया तो ये देखिए आर इसके बाद डायरेक्टली हो गया, और क्या है भैया? पी साइन थीटा के डायरेक्टली हो गया, इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा आएगी, इसके अंदर एंगुलर मोमेंटम क्या होगा? उतना ही ज़्यादा आएगा। कंबाइन कीजिए, आपका फॉर्मूला आ गया भैया ये ये रहा main formula R P sine theta R क्या है? आपको पता है आर्म लेंथ जिसपे आप मोमेंटम लगा रहे हो। पी क्या है? मास इंटू में वेलोसिटी सॉल्व कीजिए। अगर मैंने बोला भैया कि अगर आप इस फोर्स को, ये मोमेंटम जो है, उसको ऐसा परपेंडिकुलर लगा रहे हो, क्या लगा रहे हो? परपेंडिकुलर लगा रहे हो तो एंगल क्या होगा? थीटा की वैल्यू क्या होगी? नब्बे डिग्री। और जब आप थीटा की वैल्यू यहाँ पे नब्बे डिग्री को रखोगे तो क्या होगा? एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होगी? आरपी क्या होगी? आरपी आरपी की वैल्यू क्या है? एमवी ठीक है? और अगर आप ऐसे लगाओगे, ये आर्म है, इसी डायरेक्शन में फोर्स लगा दो, ये एंड फिक्स है तो आपको पता है ये इस इस मोमेंटम की के अंदर, इस आर्म के अंदर कोई टर्निंग इफ़ेक्ट नहीं आने वाला, इसलिए इसकी वजह से एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो होती है, ठीक है? फिर आते हैं भैया वेक्टर फॉर्म वेक्टर फॉर्म क्या होता है भैया? तो वेक्टर फॉर्म होता है आर क्रॉस पी क्या होता है? इसकी एसआई यूनिट क्या होगी? एसआई यूनिट क्या होगी? केजी मीटर पर सेकेंड ठीक है, कैसे? तो रेडियस क्या होता है? मीटर। मोमेंटम क्या होता है? मास। और वेलोसिटी क्या मोमेंटम में वेलोसिटी भी है। वेलोसिटी क्या होता है? मीटर पर सेकेंड। ये क्या हो गया भैया? कि मास, वेलोसिटी और रेडियस। सॉल्व कीजिए तो केजी मीटर स्क्वायर एस की power minus two dimension formula ये होता है। ठीक है भैया? Direction can be given by वही राइट हैंड थंब रूल। अगर थंब आपका क्या होगा भैया? अपवर्ड होगा तो मोमेंटम क्या होगा? पॉजिटिव, एंगुलर मोमेंटम पॉजिटिव, अन्यथा नेगेटिव। या फिर नॉर्मली क्या होगा कि अगर मोमेंटम आपका इस तरीके से लग रहा है तो आर्म ऐसे टर्न करेगा तो एंगुलर मोमेंटम क्या होगा? पॉजिटिव। अगर आपका मोमेंटम नीचे लग रहा है तो आर्म ऐसे टर्न करेगा तो एंगुलर मोमेंटम क्या होगा? नेगेटिव होगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते भैया जनरल फॉर्म ऑफ़ मोमेंटम। कुछ नहीं है, जनरल फॉर्म ऑफ़ मोमेंटम क्या है भैया? वही है जैसे टॉर्क की है, बस ये ध्यान रखना आइदर मोमेंटम, क्योंकि आपको पता है यहाँ मोमेंटम लगाओगे तो इस वाले एंड पर भी क्या होगा? मोमेंटम क्रिएट हो जाएगा, और ये उनके बीच की क्या है भैया? दूरी है।
तो मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होगा? आइदर मोमेंटम इनटू में परपेंडिकुलर सेपरेशन ठीक है भैया? फिर आता है different form of momentum angular momentum अलग अलग फॉर्म है एंगुलर मोमेंटम की, ठीक है? पहला आ रहा है पोलर फॉर्म ठीक है? बिल्कुल सेम वैसे ही है, जैसे टॉर्क है, जिसने टॉर्क पढ़ लिया, ये आर में अपने मोमेंटम इस तरीके से लगाया। आर्म आर्म की डायरेक्शन ये है मोमेंटम की डायरेक्शन ये है तो क्या होगा? पी कॉस थीटा और ये क्या होगा? पी साइन थीटा आपको पता है जितना यहाँ पे लगा रहे हो उतना ही क्या होगा? इधर आता है रिएक्शन मोमेंटम ठीक है भैया? तो क्या होगा? फॉर्मूला में पता है आइदर मोमेंटम आइदर मोमेंटम क्या होगा? पी साइन थीटा और उनके बीच में दूरी क्या है? क्या है आर तो आर एल इक्वल्स में R P sine theta Cartesian form में आपको पता आप थ्री में लगाते हो। आर्म क्या होगा? आर्म के पोजीशन ये होंगे मोमेंटम के जो कंपोनेंट्स है वही होंगे एंगुलर मोमेंटम के जो कोऑर्डिनेट्स है वही होंगे। तो आपको निकालना एल आप जानते हो भैया एल क्या होता है? आर क्रॉस पी होता है। क्या होता है? तो ये जो हो जाएगा आपका बराबर में आई जे के आर के कोऑर्डिनेट्स बताओ एक्स वाई जेड और पी के कोऑर्डिनेट्स बताओ तो क्या होगा? P X P Y P Z उसके बाद फिर क्रॉस कर दीजिए क्रॉस करोगे तो पहले इसको हाइड करोगे तो क्या होगा? इन दोनों क्रॉस तो क्या होगा? आई क्रॉस जे जे क्रॉस के क्या होता है? आई ये क्या Y P Z minus Z P Y इसके बाद हाइड करोगे इसको तो माइनस जे आएगा, आपको पता ही है। X P Z minus Z P Y X ठीक है? आगे कर लोगे, समझ गए भैया? खत्म हो गई ये भी। आता भैया, ये आ, ये नहीं आता, ठीक है? क्या है? Geometrical meaning of angular momentum ये आउट ऑफ़ सिलेबस है, इसका रिज़ल्ट याद रखना क्योंकि ग्रेविटेशन में इसका यूज़ होता है, ठीक है? ग्रेविटेशन में इसका यूज़ होता है, ठीक है? ये रहा। ये आउट ऑफ़ सिलेबस है डेरिवेशन नहीं आ सकती। वर्क डन बाय टॉर्क बस इसकी भी डेरिवेशन कुछ खास नहीं है, ठीक है? बस इतना ध्यान रखना, ठीक है? टॉर्क के थ्रू हम वर्क डन निकाल रहे हैं, किसके थ्रू निकाल रहे हैं? तो यानी रोटेशन मोशन में आप ये आर रेडियस है, क्या ये रेडियस है? आपने इसके ऊपर फोर्स लगाया तो फोर्स लगाओगे तो क्या होगा? टर्न कर जाएगा। ये ए से कहाँ पे आ जाएगा पॉइंट? ए डैश पर। इस दौरान इसने कितना डिस्प्लेसमेंट किया? डेल्टा एक्स का कितना किया? और एंगल कितना बना होगा? डेल्टा थीटा का कितना बना होगा? ये फोर्स है। तो आपको बता दूँ कि यहाँ पर जो ये डी एक्स है और ये जो फोर्स है, हाँ क्या हुआ? डायग्राम में थोड़ी सी कमी आ गई है, देख लीजिए। ये आर में यहाँ पर आपने फिक्स कर रखा है, एक्सिस ऑफ़ रोटेशन हो गया, यहाँ पे आप फिक्स करते हो वो एक्सिस ऑफ़ रोटेशन होता है। आपने इसके ऊपर फोर्स लगाया और फोर्स लगाने की वजह से क्या हुआ, यहाँ से यहाँ पे डिस्प्लेस कर दिया। इस फोर्स की वजह से कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ? डेल्टा एक्स का। कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ? डेल्टा एक्स का यहाँ पर एंगल कितना हुआ? डेल्टा थीटा आप देख रहे हो कि जो डिस्प्लेसमेंट है और जो फोर्स है, उसकी डायरेक्शन क्या है भैया? सेम ही है। क्या है? सेम है। तो आपको पता है जो आपने वर्क किया है वर्क क्या होता है? फोर्स इंटू में डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट क्या है? डेल्टा एक्स है। क्या है? डेल्टा अगर मैं देखूँ तो ये कैसा बिहेव कर रहा है? सेक्टर सर्कल की तरह। कैसा बिहेव कर रहा है? और ये उसकी रेडियस है। क्या है उस सेक्टर सर्कल की? रेडियस है। तो भैया आपको पता है ये आर्क है। ये यहाँ पर क्या है? आर्क। आर्क जो होती है रेडियस इंटू में एंगल के प्रोडक्ट के बराबर आती है। रेडियस क्या यहाँ पर? आर है। और एंगल क्या है? डेल्टा थीटा। क्या है? डेल्टा थीटा तो ये क्या हुआ? एफ़ ये डिस्प्लेसमेंट डेल्टा थीटा हुआ तो वर्क भी क्या होगा? डेल्टा डब्ल्यू तो डेल्टा डब्ल्यू क्वेश्चन में क्या हुआ? एफ़ डेल्टा एक्स की वैल्यू क्या रखी है? आर डेल्टा थीटा अच्छा एफ़ क्या है? अबे एफ़ क्या है? फोर्स है। आर क्या है? आर्म की लेंथ है। फोर्स अगर आर्म की लेंथ पर लगता है परपेंडिकुलर तो क्या प्रोड्यूस करता है? टॉर्क। क्या आता है? तो ये आर एफ़ मिलकर क्या हो जाएँगे? टॉर्क डेल्टा थीटा क्या होगा? तो वर्क डन बाय टॉर्क क्या होता है? टॉर्क इनटू में, यानी अगर आप वर्क निकालना चाहते हो तो टॉर्क इनटू में थीटा कर दो तो आपका वर्क डन आ जाएगा टॉर्क इनटू में थीटा। ठीक है भैया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे, ठीक है, अगर आप इक्विलिब्रियम ऑफ़ रिजिड बॉडी, ठीक है, रिजिड बॉडी, रिजिड बॉडी मतलब कि जिसकी शेप और साइज़ को चेंज नहीं कर सकते, नॉर्मली जो बॉडी की बात हो रही है, ठीक है। तो भैया कह रहा है कि इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम भैया दो तरीके का होता है, या तो बॉडी, ये बॉडी है, इस बॉडी पे फोर्स नहीं लग रहा है, फोर्स, ये एक बॉडी है, इसके ऊपर फोर्स नहीं लग रहा है, फोर्स नहीं मतलब फोर्स ज़ीरो है, फोर्स ज़ीरो का मतलब क्या हो गया, चारों ओर से फोर्स क्या है, बराबर है, नेट फोर्स क्या है, ज़ीरो है, लेफ़्ट का फोर्स बराबर में राइट का फोर्स, अपवर्ड फोर्स बराबर में डाउनवर्ड फोर्स, ठीक है भैया। तो इस तरह के इक्विलिब्रियम को हम कहते हैं ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम। क्या कहते हैं इसे? इस इक्विलिब्रियम में बॉडी के ऊपर नेट फोर्स की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। क्या होती है? फिर आता है एक रोटेशनल इक्विलिब्रियम। क्या होता है? रोटेशनल इक्विलिब्रियम में नेट टॉर्क की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है। टू रोटेशनल इक्विलिब्रियम में नेट टॉर्क की वैल्यू क्या होती है? इक्विलिब्रियम का मतलब ये नहीं होता कि बॉडी बॉडी रुकी हुई है, बॉडी चल भी सकती है और रुकी भी हो सकती है। अगर रुकी होगी तो कोई दिक्कत ही नहीं है, चल रही होगी तो वेलोसिटी क्या होगी, कांस्टेंट। क्या होगी? ठीक है भैया, कांस्टेंट वेलोसिटी, ये होगा ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम। लेकिन अगर मैं रोटेशनल इक्विलिब्रियम की बात करूँ और वहाँ पर बोलूं भैया बॉडी रोटेशनल इक्विलिब्रियम है, तो उसका मतलब या तो बॉडी रेस्ट में है या फिर क्या भैया वो जिस स्पीड से घूम रही है वो स्पीड कभी चेंज नहीं हो रही है, ठीक है भैया। और इस केस में जब आपका टॉर्क क्या होता है भैया, रोटेशनल इक्विलिब्रियम में है, तो इस केस में टोटल टॉर्क की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो, यानी क्लॉकवाइज टॉर्क बराबर में एंटी, यहाँ पर अपवर्ड डाउनवर्ड नहीं होता, यहाँ पे केवल ये दो ही होता है, क्लॉकवाइज बराबर में एंटी क्लॉक। वहाँ पर फोर्स क्या होता है, लेफ़्ट का फोर्स बराबर में राइट का फोर्स और अपवर्ड फोर्स बराबर में, लेकिन यहाँ पर क्लॉकवाइज टॉर्क बराबर में एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क, ठीक है भैया।
ठीक है भैया, अब क्वेश्चन इसने किया ही नहीं है, ठीक है, क्वेश्चन तो अभी कराने पड़ेंगे मुझे इसके, ठीक है। इनर्शिया क्या होता है? चेंज को अपोज करने का, चेंज को अपोज करने वाला, लेकिन कहाँ पर? लीनियर मोशन में। किसमें? रोटेशन मोशन में। लीनियर मोशन सोचते ना, जो सीधा सीधा चले, ठीक है। लीनियर मोशन को जो अपोज करता है उसको हम क्या कहते हैं? इनर्शिया। क्या कहते हैं? और ये इनर्शिया जो होता है बॉडी के मास के क्या होता है? डायरेक्टली होता है। क्या होता है? बॉडी का मास जितना ज़्यादा होगा, ये वाला इनर्शिया की वैल्यू क्या होगी? उतनी ही ज़्यादा होगी। लेकिन जो रोटेशन मोशन में चेंज को अपोज करे, चेंज को अपोज करे किसमें? रोटेशन मोशन, उसे कहते हैं भैया मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया। क्या कहते हैं इसे? और आपको बता दूँ भैया कि रोटेशन मोशन में चेंज को अपोज करने वाला जो रोटेशन मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया है, वो कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। एक तो मास पर, किस पे? मास पर। ठीक है भैया, अगर आप देखो पत्थर हल्का बांधोगे, छोटा सा पत्थर बांधोगे, घुमाओगे तो टर्निंग इफ़ेक्ट आ रहा है, मतलब वहाँ पे रोटेशन मोशन हो रही है। हल्का पत्थर रहेगा तो जल्दी से रुक जाएगा, ठीक है। भारी पत्थर ला लो तो उसको स्टार्ट करना भी मुश्किल होगा, उसको घुमाना ही मुश्किल होगा और रोकना भी क्या होगा? मुश्किल होगा। समझ गए भैया? बिल्कुल वही है, मास तो इसी तरीके से डिपेंड कर रहा है जिस तरीके से लीनियर मोशन में। ट्रक है तो रोकना मुश्किल, चलाना ही मुश्किल, ठीक है। साइकिल है तो रोकना भी आसान, चला भी ना आसान। बिल्कुल वही है कि अगर छोटा सा पत्थर बाँध के घुमाओगे एक एंड पर, पतला छोटा पत्थर है, मास कम है, तो जल्दी से घूम भी जाएगा, जल्दी से रुक भी जाएगा, ठीक है। समझ गया? छोटा वाला पंखा देखा है? छोटा वाला पंखा फर जैसे स्विच ऑन करते हैं फर धीरे से घूमता है और उसके बाद स्विच ऑफ़ करता है तुरंत रुक जाता है, क्योंकि उसका इनर्शिया क्या है? कम है, मास कम है, इसलिए उसका इनर्शिया भी क्या होगा? कम होगा। लेकिन जो बड़ा पंखा होता है उसको घूमने में भी टाइम लगता है और रुकता भी काफी देर बाद है, यानी इनर्शिया जो है, मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया, वो क्या है भैया? मास के डायरेक्टली है। अच्छा देखिए दूसरा एक और बात बता दूँ मैं आपको, रस्सी छोटी कर दोगे, छोटा मास लोगे, रस्सी भी छोटी है, जल्दी से घूमेगा, जल्दी से घूम जाएगा। बड़ा वही छोटा मास अगर रस्सी लंबाई बढ़ा कर बढ़ा कर दो तो उसको घूमने में भी क्या लगता है? टाइम लगता है, रुकने में भी क्या लगता है टाइम। तो आर्म लेंथ के भी क्या होता है? स्क्वायर के डायरेक्टली होता है। दोनों कंबाइन किया तो एम is equals to K times of M R square, है ना, और मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया का फॉर्मूला आ गया। एम क्या है? मास ऑफ़ रोटेटिंग बॉडी, और आर क्या है? एक्सिस ऑफ़ रोटेशन से उसकी दूरी। समझ गए भैया? जितनी ज्यादा हो गई। अच्छा ये स्केलर क्वांटिटी होती है, एसआई यूनिट क्या होगी? KG metre square, KG metre square, ठीक है भैया, ठीक है। अलग अलग अब इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस भी आते हैं, ठीक है भैया, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन भी आते हैं कि अगर मान लीजिए सडनली आपके अर्थ का मास वही रहे लेकिन साइज़ क्या हो जाए, डबल हो जाए, तो क्या होगा? अर्थ की अर्थ की रोटेशन स्पीड बढ़ेगी या घटेगी? सडनली अर्थ का मास वही है और एक, एक मतलब मतलब अर्थ का मास वही है, सडनली रेडियस क्या हो जाए, डबल हो जाए, तो क्या होगा उसकी रोटेशन स्पीड पे, दिन के दिन के टाइम पे क्या फर्क पड़ेगा? तो भैया बता दूँ आपको, जैसे आपका रेडियस बढ़ेगी, रेडियस पे भी डिपेंड करता है moment of inertia. Moment of inertia अगर बढ़ गया तो भैया रोटेशन स्पीड।